हेलो नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आप देख रहे हैं vacancy era education और मैं एक बार फिर से आप लोगों के लिए ऑफिशियली वेबसाइट और नोटिफिकेशन के जरिए पूरी जानकारी देने वाला हूं। जी हाँ दोस्तों, ग्रामीण विकास मंत्रालय से यानी कि राष्ट्रीय ग्रामीण विकास पंचायती राज समिति से 9000 पदों पर वैकेंसी का अपडेट हो चुकी है। ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है। 10वीं 12वीं या इससे अधिक क्वालिफिकेशन है तो आप इसमें लगा सकते हैं फॉर्म और इस भर्ती का पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ऑफिशियली नोटिफिकेशन की बात हम करेंगे, आवेदन कैसे करना है इसकी हम बात करेंगे, जमा कैसे करवाएंगे, कहाँ से निकली हुई वैकेंसी है, सारी अपडेट आपको हम देने वाले हैं। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी सैलरी है, 18 से अड़तालीस चालीस वर्ष तक का या रिजर्वेशन के अनुसार आपको बात की जाए तो काफ़ी अच्छी आयु सीमा दी हुई है। महिला हो या पुरुष हो कोई भी उसमें आवेदन कर सकता है। आप कहाँ के रहने वाले हैं बस आपको उसका नोटिफिकेशन देखना होगा, उसके अनुसार आप आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले हम लेके चलेंगे ऑफिशियली वेबसाइट से, जहाँ से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। हर रोज़ की तरह आप हमारे चैनल पे न्यू स्टूडेंट हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ऑन करें, आने वाले हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आप प्राप्त कर सकते हैं। और इसी दौरान आप हमारे Facebook Group को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे दिया हुआ है, जहां से आप इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इसकी अपडेट के बारे में। यहाँ पे आपको इसकी ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक दिया जाएगा, अगर आपको नहीं मिल रहा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं NIRDPRI government in India के अनुसार आपको यहाँ पे सबसे पहले इसकी ऑफिशियली नोटिफिकेशन का यहीं पे लिंक मिल जाएगा, जहाँ से आप इसकी अपडेटिंग पर पर्टिकुलर एक अपडेटिंग हो रही है वहीं से आप इसकी नोटिफिकेशन की अपडेटिंग प्राप्त कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका नोटिफिकेशन आपको यहीं से क्लिक करने के बाद आप इसके नोटिफिकेशन पे जाएंगे तो आपके इसका ऑफिशियली वेबसाइट के अनुसार ऐसा नोटिफिकेशन प्राप्त होगा, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं national institute of rural development यानी कि ग्रामीण विकास क्षेत्र के अनुसार यहाँ पे भर्ती निकाली हुई है। ये और जो मिनिस्ट्री है रूरल डेवलपमेंट के, उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अनुसार एडवर्टाइजमेंट जारी किया है चौदह बीस दो हज़ार को करीबन। यहाँ पे आपको बता दें कि ये आवेदन प्रक्रिया नेशनल गवर्नमेंट्स के अनुसार ही होगी और आपको बता दें ये आई गवर्नमेंट की ही भर्ती होगी, यानी कि आपको किसी प्रकार का कोई परमानेंट या फिर ऐसा नहीं कि बाद में हटा दिया जाएगा। बाकायदा इसमें रिटन टेस्ट होगा, रिटन टेस्ट के बाद अनुसार आपकी क्वालिफिकेशन पास होने के बाद आप इसमें नौकरी कर पाएंगे, जो भी परमानेंट अपने ग्रामीण क्षेत्र के अनुसार। तो दोस्तों ये वैकेंसी निकली हुई है, पोस्टों के अनुसार बात करें यहाँ पे डेवलपमेंट रूरल हैदराबाद से वैकेंसी निकली हुई है। करीबन तीन हज़ार एक पो, पोस्टें हैं, जिसमें स्टेट पर, जो प्रोग्रामर है उनकी पोस्टें हैं और यूथ फॉलोवर्स की पोस्टें हैं करीबन दो हज़ार के आसपास। और साथ ही इसमें ग्राम सेवक यानी कि जो वर्कर्स हैं ग्रामीण के क्षेत्र के दो हज़ार पोस्टें उनकी दी हुई है। इसी दौरान हम आगे बात करें इसकी अंतिम तारीख की, तो यहाँ पे आप यहाँ पे अंतिम तारीख देख सकते हैं 10 अगस्त इसकी लास्ट तारीख दी हुई है। इससे पहले आपको फॉर्म जमा करवाना होगा। साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हैं आप लोगों के पास हर पोस्ट के लिए अलग क्वालिफिकेशन दी हुई है। जैसे कि इस पोस्ट की हम बात करें तो इसमें सिर्फ और सिर्फ 10वीं और ग्रेजुएट वाले यानी इससे अधिक तक क्वालिफिकेशन होना ज़रूरी है। लेकिन आपको इसमें ध्यान रखना होगा, अगर आपके पास 10वीं में ओबीसी या जनरल कैटेगरी के हैं, 60% नंबर हैं तो आप इसमें जमा करवा सकते हैं। जबकि एससी और एसटी कैटेगरी की बात करें तो 50% होना ज़रूरी है, तभी आप इसमें जमा करवा पाएंगे। इसी दौरान सेकंड पोस्ट की बात करें जिसके अंदर आपको फॉलोवर्स की बात हुई है, यूथ फॉलोवर्स की, जिसमें करीबन 2550 पोस्टें दी हुई है। इसमें आपको बता दें कि 12वीं वाले स्टूडेंट ही आवेदन करेंगे और रिलेटिव क्वालिफिकेशन के अनुसार या कंप्यूटर से कंप्यूटर का सर्टिफिकेट है तो आप वो भी लगा सकते हैं, क्योंकि आपको उससे बेनिफिट मिलने वाला है। तो इसी दौरान हम सेकंड पोस्ट की, थर्ड पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे वो भी देख सकते हैं। इन सभी में कंडीशन एक होगी कि आपके पास सैलरी अलग अलग होगी। जैसे कि, कि हम यूथ फॉलोवर्स की बात करें तो पैंतीस हज़ार रुपये सैलरी होगी। और आपको यहाँ पे इसकी बात की जाए फर्स्ट नंबर की, जिसमें आप लोगों के सामने पचपन हज़ार रुपये तक सैलरी दी हुई है। तो यानी कि दोस्तों अलग-अलग क्वालिफिकेशन के अनुसार ही अलग-अलग पोस्टें और अलग क्वालिफिकेशन के अनुसार सैलरी दी हुई है। सेकंड पोस्ट की बात करें यहाँ पे थर्ड पोस्ट पे, तो यहाँ पे आप थर्ड पोस्ट में देख सकते हैं काफ़ी अच्छी पोस्टें दी हुई है, करीबन 2550 पोस्ट ये ये हो गई। और तीसरे नंबर की हम बात करें जिसमें आप लोगों के यहाँ पे 2800 पोस्टें दी हुई है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जॉब प्रोफाइल की पूरी डिटेल दी हुई है। जॉब प्रोफाइल के अनुसार आप इसमें 10वीं और ग्रेजुएट और 12वीं वाले स्टूडेंट आवेदन करेंगे, सेम क्वालिफिकेशन होगी। क्वालिफिकेशन के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं graduate in subject of any require university. अगर आपके पास किसी भी यूनिवर्सिटी का ग्रेजुएट सर्टिफिकेट है तो आप इसमें जमा करवा सकते हैं, लेकिन आपको इसमें ध्यान रखना होगा इसमें 60% की ज़रूरत नहीं, नहीं होगी। आपके पास 10वीं में जो भी नंबर है आप लगा सकते हैं और इसमें पास कर सकते हैं और नौकरी के लिए आवेदन करके बारह हज़ार रुपये सैलरी प्राप्त कर सकते हैं। तो यानी कि आपको बता दें 25 डे फुल डे वर्किंग होगी आपके इस, इसके अनुसार। तो दोस्तों यह है इसकी पूरी नोटिफिकेशन की अपडेट। आई होप कि आपको पसंद आया होगा। और इसी से रिलेटेड आपको सवाल जवाब करना है तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं और उसके अनुसार देख सकते हैं। आपको अंतिम तारीख इसकी आ, जो है आठ दस अगस्त है, दस अगस्त से पहले जमा करवाना होगा। बात की जाए नोटिफिकेशन के बारे में तो आप इसकी ऑफिशियली नोटिफिकेशन से भी, इसकी ऑफिशियली वेबसाइट से भी प्राप्त करते हैं। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास पंचायती राज संस्था से अनुसार ये इसकी वेबसाइट है और यहाँ पर आपको इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन मिल सकता है। अगर आप यहाँ पे देखिएगा ये वाला N R C T के अनुसार इस पर क्लिक करने के बाद आपका नोटिफिकेशन आपके सामने रखा जाएगा और वहाँ से आप इसके अनुसार पंजीकरण कर सकते हैं। आप ये देखिएगा ग्रामीण विकास न्यू जो अभी प्रेजेंट में है उसी की हम बात कर रहे हैं। ये थोड़ा सा आप अपने मोबाइल या लैपटॉप में देखेंगे तो आपके सामने रखा जाएगा और उसके अनुसार आप देख के जमा करवा सकते हैं। तो दोस्तों ये है इसका विवरण। आई होप कि आप सभी को पसंद आया होगा। अगर जिन स्टूडेंटों को फिर से एक बार रिपीट किया जाता है, अगर अच्छा नहीं लगे तो प्लीज़ आप हमें कमेंट में लिखें और जिन स्टूडेंटों ने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे, शेयर कर दे। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।